हलो फ्रेंज इस वीडियो में हम मनी को ही कंटिन्यू कर रहे हैं मनी के फंक्शन को हमने प्रैमरी फंक्शन पिछले वीडियो में कवर किया था इस वीडियो में हम कवर करेंगे मनी के सेकेंडरी फंक्शन और कंटिंजेंट फंक्शन को सेकेंडरी फंक्शन क्या है सेकेंडरी function of money are those function which are derived out of primary function secondary function are those function which are derived out of primary function the primary functions a function بنे है वो secondary function है इसलिए secondary function को derived function या derivative function भी कहते हैं I repeat secondary function को derived function या derivative function भी कहते हैं so secondary function का पहला function है standard of deferred payment यह आप देख सकते हैं standard of deferred payment जो हमने पहले वीडियो money के पहले वीडियो में भी समझा था कि money के आने से एक problem जो solve होई है वो यह कि हम product को खरीते हैं और उसके पैसे हम धीरे धीरे पे करते हैं bank से हम loan लेते हैं और उसके पैसे हम धीरे धीरे पे करते हैं right deferred means late payment means pay करना deferred payment means late payment तो देखिए आज कल मतलब आज के time में इतना common है कि हम bank में जाके bank से loan ले लेते हैं और loan लेने के बाद हम bank में धीरे धीरे पैसे देते रहते हैं right अगर मान लो कि एक लाख रुपय का loan है या दस लाख रुपय का loan है तो bank क्या है अगर मान लेजे तीन साल का EMI हमें बना देती है हाँ ना तो हम तीन साल में हर महीने कुछ कुछ पैसा दे करके इंट्रेस्ट के साथ तीन साल में पैसे वो bank को दिये भी जाते हैं और अपना काम भी solve हो जाता है तो bank money आने से यह standard or deferred payment की problem जो deferred payment है यह इससे हमें बहुत help मिली यह बाटल सिस्टम के case में possible नहीं था बाटल सिस्टम के case में possible इस नहीं नहीं था because it was very difficult difficult in the sense मान लीजे अगर मैं किसी से 10 kg चावल लेता हूं आज ठीक है और 10 kg चावल लेने के बाद मैं उसको promise करता हूं कि मैं धिले धिले चावल दूंगा तो मैं एक केजी चावल दिया पहले मैंने दूसरे मैंने एक केजी चावल दिया तो उसके बाद एक conflict हो सकता है कि दूसरा बंदा ये कह सकता है कि मैंने जिस quality के चावल आपको दिये थे आप उस quality के rice मुझे वापस नहीं कर रहे हो यहाँ एक conflict है तो यहाँ problem बंती है दूस सब्सक्राइब करते हैं और वो उसकी पेमेंट फिर इंस्टॉल्मेंट में पे करते हैं तो यह फसिलिटि आने से एक तो लोगो के विश्ट भी पूरी हो रही है डेमांड लोगों के मन में जो यह था कि काश मेरे पास ये मूबाइल होता या काश मेरे पास ये بाइक होती वो भी फुल्पिल कर पा रहे हैं दूसरा economic development बहुत fast हो रहा है because companies जो है अपने product को वो बहुत fast pace पे बेच पा रहे हैं। आप समझो कि अगर हमें car या bike cash दे के खरीदनी होती तो जितनी cars या bikes अभी बिकती हैं वो उसके 30% में आ जाती हैं। तो मतलब अगर अभी 100 cars या 100 bikes बिकती हैं तो यह जो valuation है यह जो figure है वो गिर के 30 पे आ जाता है। क्योंकि किसी के पास आज के date में एक साथ पैसा देने को नहीं है बहुत कम लोग हैं ऐसे। हाँ लेकिन अगर किसी के पास time मिल जाए तो वो 12 लाग की car खरीते हैं चार लाग पांच लाग प्या डाउन पेमेंट करते हैं धिरे धिरे पैसा पे करते हैं। क्या फैदा हो रहा है एकनौमी में डिमांड बढ़ रहा है कंपनी की प्रोडक्शन बढ़ रही है को प्रोडक्शन बढ़ने से अपने जीडीपी की क्रोथ होती है डिमांड बढ़ने से कंपनी कंट्री ग्रो करती है So, you know, the country actually is growing because of this function आप खुदी हिसाब लगा लो कि अगर ये हट जाए तो क्या होगा मुझे आज घर खरीदना है तो मैं आराम से बैंक से लोन लेता हूँ अगर मान लो कि 70-80 लाक रबे का घर है तो हम 40 लाक रबे डाउन पेमेंट कर रहे हैं तो घर भी खरीद लेते हैं अगर ये नहीं होता तो घर नहीं खरीद पाते खरीद नहीं पाता जिसने बनाया वो बेच नहीं पाता तो नहीं वो बनाता भी नहीं वो नहीं बनाता तो सीमेंट नहीं बिकता rods नहीं बिखते, sand नहीं बिखता, कुछ नहीं बिखता, तो देखो ये सारा linked है और ये बहुत ही important function है, right, store of value, now money can be stored, money can be stored in any form, money can be stored in form of fixed deposit, money can be stored in savings account, money can be stored in current account, money can be stored in the form of shares, money can be stored in the form of gold, तो money से आप कुछ भी खरीद लो, या money को कैसे भी store कर लो, possible है, और इसका कोई price बहुत considerably high नहीं है, but in the case of butter system, storing was a big difficulty, अगर मेरे पास मान लो कि 10 say buffalo हैं, या मेरे पास 10 cow हैं, तो मैं कहां उसको store करूंगा, storing them would require a lot of huge space, और उस space को रिखने के लिए पैसा देना होता, तो storing in the case of butter system was not that easy, rather it was very difficult, but in the case of money it's easy, transfer of value, आज के date में हम पैसे को कहीं से बैठे बैठे कहीं भी transfer कर देते हैं, आज अगर मेरे पास यहां पैसे हैं, तो मैं अगर चाहूं मैं पैसे कहीं भी देता हूं, अगर मैं कुछ Amazon से या Flipkart से मंगाता हूं, तो मैं payment online करता हूं, online payment करने से, product अपने पास हमारे आता, तो basically, जो पैसे मेरे पास थे, मैंने उसकी value किसी और को transfer की, और उनसे मैंने product को खरेद लिया, ठीक है, तो अगर मेरे पास पैसे हैं, मेरे friend को पैसे चाहिए, अगर मान लो कि मैं दिल्ली में हूं, और उसे Bombay में पैसे चाहिए, या उस पैसे हैं, तो immediately, you know, just a click we require, mobile में एक click और पैसे transfer, so this is how transfer of value, this is what transfer of value means, so money can be transferred from one place to another, from one person to another, without much difficulty, rather it's very simple, okay, अब आते हैं, contingent function पे, contingent function are those function, which helps the various economic entities like producers and consumers, right, so contingent function जो है, these are those function, which helps various economic entities like producers and consumers, so contingent function में आता है, measurement of national income, measurement of national income, national income हम money के form में measure करते हैं, right, so India की national income मान लो की 50,000 करोट रपय हैं, तो यह भी money के form में express हुआ, अगर money नहीं होता, border system and national income calculation would have become next to impossible, right, what is basically national income क्या है, वो GDP से calculate करते हैं, so first we convert the value of final goods and services produced in an economy in a particular year, so in terms of money, GDP पहले convert करते हैं, GDP से national income निकलता है, तो जो भी GDP कनवर्ट, GDP कालकुलेट कर रहे हैं, या national income कालकुलेट कर रहे हैं, सारे in terms of money हैं, ठीक है, तो पैसा, money है, इसलिए national income कालकुलेट कर पारे हैं, तो भी नहीं कर पाते हैं, okay, maximization of satisfaction, you see, हमने cost में और revenue में पढ़ा था, अगर आप मेरे previous वीडियो में देखोगे, तो a producer attains an equilibrium when marginal revenue is equal to marginal cost, यह फंडा शायद जितने लोग मुझे फॉलो करते आ रहे हैं, जितने लोग ने microeconomics धंसे किया है, उनको यह concept तो पता है कि producers equilibrium is a point where marginal revenue is equal to marginal cost और the gap between total revenue and total cost is maximum, तो अगर money ना होता, ना मुझे marginal revenue, marginal cost के बारे पता होता, और नहीं मुझे यह पता होता, कि यह producer को maximum satisfaction कहां मिल रहा है, तो producer को maximum satisfaction कहां मिलता है, जहां marginal revenue is equal to marginal cost, and how do we express marginal revenue and marginal cost, in terms of money, okay, similarly, consumer को equilibrium कहां मिलता है, यह तो producer की बात थी, consumer को कहां मिलता है equilibrium, where marginal utility is equal to price, see, again, marginal utility भी हम in terms of money ही express करते है, तो marginal utility is equal to price, देखी, अगर money नहीं होता, तो again, यह equation नहीं बन पाता, right, तो producer को कहां maximum satisfaction मिलेगा, consumer को कहां maximum satisfaction मिलेगा, वो money के absence में पता चल ही नहीं पाता, right, and finally, basis of credit, banks में जो checks और demand draft use होते हैं, वो तो money हैं, तभी use होते हैं, महरे check में हम एक amount लिखते हैं, money लिखते हैं, तो check में बार्टर सिस्टम होता, तो check में हम थोड़ी कुछ लिख पाते हैं, राधर बार्टर सिस्टम होता, तो कभी bank bank बनते ही नहीं, bank वेगरा बने इसलिए हैं, क्योंकि money existence में आया है, ठीक है, तो इस primary, secondary and contingent function ये आप complete हुआ functions, अब next video में हम money supply को पढ़ेंगे, तब तक देखते रहिए, and keep referring the channel to your friends so that उनको भी help मिले, thank you.